अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब लोग। आज की वीडियो में सो अपन T O S open S S C and intermediate के रिगार्डिंग कई सारे टॉपिक्स पे बात करेंगे, जैसा कि ऑलरेडी पास हो गए स्टूडेंट्स के ऊपर supplementary and then new admissions, क्या इम्प्रूवमेंट लिखा जा सकता है नहीं लिखा जा सकता है, इसके बारे में अपन डिटेल में बात करेंगे। तो आज की वीडियोस में कई सारे टॉपिक्स कवर करेंगे, जैसा कि क्या है बोले तो Telangana open school society supplementary exam fee के regarding and then Telangana open school society new admissions last date with fine कब तक है, what next अगर आप ऑनलाइन अप्लाई कर लिए एडमिशन तो फिर then when supplementary exams conduct होंगे उसके बारे में भी बात करेंगे। और जो है सो स्टूडेंट को से स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं इम्प्रूवमेंट को, उसके बारे में भी बात करेंगे। एंड then आपको मार्कशीट का स्टेटस क्या है उसके बारे में भी डिटेल में देखेंगे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो लास्ट तक देखिए ताकि आपको पूरी समझ में आए, और ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिए। वीडियो शुरू करने से पहले जो भी नए हजरात हैं आप सभी से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाइए और ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिए। जैसे क्या है बोले तो Telangana open school society supplementary exam fee है सो विदाउट फाइन जो है सो आपको लास्ट डेट है सो आज ही है twenty two August and then with fine twenty five rupees के साथ है सो आपको ट्वेंटी नाइन अगस्त तक है and with fine fifty rupees per paper last date है सो फर्स्ट जुलाई तक है। तो I hope supplementary exam fees का आपको एक आइडिया हो गया होगा। एंड then जो भी स्टूडेंट्स है सो टॉस का न्यू एडमिशन के लिए अप्लाई करें उन लोगों की लास्ट डेट और विथ फाइन कब तक है बोले तो S S C intermediate admission last date with fine of rupees two hundred है सो थर्टी अगस्त तक ही है, ये मंथ की एंडिंग तक। जो भी स्टूडेंट्स अप्लाई नहीं करे अप्लाई कर ले सकते। अगर what next if applied new admission online, जो भी स्टूडेंट्स है सो अभी ऑनलाइन अप्लाई कर लिए उन लोगों को नेक्स्ट स्टेप क्या करना है ध्यान से सुनिए। जो भी स्टूडेंट्स ऑनलाइन अप्लाई करे उन लोगों को क्या करना है, अपने स्टडी सेंटर को कांटेक्ट करके वहाँ पे लेके जाके one set of xerox and original लेके जाके एडमिशन कंफर्म कराना है। कई सारे बच्चे क्या कर लेते ऑनलाइन कर लेके हो समझ जाते कि एडमिशन हो गया, नहीं इसके बाद में भी आपको है सो एक प्रोसेस है, आप जाके स्टडी सेंटर जाके एडमिशन कंफर्म करना चाहिए। And then when supplementary exam conduct, supplementary exam कब है बोले तो यहाँ पे आप लोगों को सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम है सो सितंबर या अक्टूबर में होएगा। कब होएगा? सितंबर या अक्टूबर। और को से स्टूडेंट सप्लीमेंट्री को एनरोल हो सकते बोले तो जो भी स्टूडेंट्स टू थाउजेंड सेवनटीन ऑनवर्ड्स वो लोग क्या है सप्लीमेंट्री फ़ी पे कर सकते, जो कि टू थाउजेंड सेवनटीन से को अप्लाई करा बच्चा बैकलॉग है बोले तो अभी भी उन्हें सप्लीमेंट्री फ़ी पे कर सकता। एंड then रही बात जो भी स्टूडेंट्स रिसेंटली एग्ज़ाम लिखे क्या वो लोग इम्प्रूवमेंट लिख सकते हैं बोल के है, तो यस, जो भी स्टूडेंट्स अप्लाई करे वो लोग इम्प्रूवमेंट लिख सकते। तो आपको इम्प्रूवमेंट लिखना है बोले तो आपको क्या करना है बोले तो एक पेपर को थ्री फिफ्टी रुपीज़ है, जो कि उसके अंदर दो सौ रुपये है सो इम्प्रूवमेंट के है, एंड then डेढ़ सौ रुपये ऐसी चार्जेस है। तो I hope आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अगर जो भी बच्चे अपने मार्क्स से खुश नहीं हैं, वो चाह रहे कि मैं इम्प्रूवमेंट लिखना चाह रहा हूँ, तो आप इजीली जाके ओनली जो है सो टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी के स्टूडेंट्स ही लिख सकते हैं। जैसा कि रिसेंटली जिसका आया, मतलब अब यहाँ पे डाउट राइज होगा कि सर मैं जो है सो टू थाउजेंड सेवनटीन का हूँ, कोविड नाइन्टीन में पास हुए, थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स आए बोले तो क्या मैं भी लिख सकता हूँ बोले तो वैसे जनों को नहीं है, जो कि रिसेंटली एग्ज़ाम लिखे वो लोग ही लिख सकते। एंड then अपने list and the last topic क्या है बोले तो टॉस के जो जून में एग्ज़ाम्स हुए उन लोग के मार्क्स मार्कशीट स्टेटस क्या है बोले तो आप लोगों को जो है सो मार्कशीट स्टेटस है सो ट्यूसडे ऑनवर्ड्स आपके ऑल सेंटर्स पे एसएससी इंटरमीडिएट के short memos and migration certificates आपको अलाउ कर दिया जाएगा। क्यों? कई सारे जगह बच्चे हैं सो डॉक्यूमेंट्स का वेट कर रहे, वो लोगों को एडमिशन लेना है एमसेट में या फिर काउंसलिंग्स में अप्लाई करना है, तो वो लोगों को क्लैरिटी मिल गई ट्यूसडे के दिन, जो कि आप कल जाके है सो आप ले ले सकते हैं अपने कंसर्ट स्टडी सेंटर से। एंड then जो भी स्टूडेंट्स क्या है बोले तो कलेक्ट कर लेना है अपने कंसर्न स्टडी सेंटर से। तो I hope आज की वीडियो में मैं आपको डिटेल में पूरे टॉपिक्स कवर करा। तो कई सारे स्टूडेंट्स के मन में डाउट भी था एग्ज़ाम्स के रिगार्डिंग, न्यू एडमिशन्स के रिगार्डिंग, एंड then रही बात आपको कई सारे टॉपिक्स पे, तो ये वीडियो में I hope मैं कवर कर दिया हूँ। अगर आपको किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए टॉस के रिगार्डिंग तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। एंड then मैं ऑलरेडी जो भी नए बच्चे हैं जो कि टॉस या रेगुलर में कंफ्यूज है, तो मैं वो open S S C versus regular के ऊपर एक वीडियो बनाया, उसकी लिंक मैं आई बटन में या डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप ज़रूर जाके देखिए एडमिशन लेने से पहले। क्यों बोले तो कई सारे स्टूडेंट्स के मन में डाउट है कि रेगुलर करना सही है या फिर आपको टॉस से करना सही है। तो एक एज लिमिट के हिसाब से बात करना चाहिए। क्यों बोले तो अगर आप एटीन बिलो है, अगर आप एसएससी लिखना चाह रहे तो you can go through it. अगर आप एटीन अबव है तो आप रेगुलर से जा ही नहीं सकते, आपको जो है सो ऑप्शन एक ही है, आपको ओपन से जाना है। तो ये एज लिमिट्स रहते, रिस्ट्रिक्शंस रहते, तो उसके बारे में आप डिटेल में है ना वो वीडियो में जाके देखिए।
एंड then और एक एक वीडियो में उसके ऊपर भी बनाया टॉस के ऊपर, जो कि लास्ट ईयर की है, ये ईयर की नहीं बनाया। तो आप डिटेल में जो भी बच्चे टॉस में एडमिशन लेना चाहिए एक बार वो वीडियो के थ्रू गो थ्रू होइए। अगर आपको एडमिशन में कुछ भी गाइडेंस चाहिए तो आप मुझे कमेंट करिए सर। क्यों बोले तो कई सारे बच्चे क्या करते हैं ऑनलाइन अप्लाई कर लेते हैं। ऑनलाइन अप्लाई करने से एक ड्रॉबैक क्या है बोले तो वो लोग क्या समझते, खाली ऑनलाइन हो गया तो एडमिशन हो गया समझते नहीं। कई सारे बच्चे गलती क्या करते हैं ऑनलाइन कर लेके फिर सेंटर्स पे जाके कुछ ऐसा नॉमिनल फ़ीस देते वो जो कि ज़्यादा हो जाती। तो अगर आपको प्रॉपर एडमिशन गाइडेंस होना है तो आप ये नंबर पे कांटेक्ट करिए, मैं इंशाल्लाह आपको पूरा गाइड करूँगा। क्यों बोले तो आपको प्रॉब्लम नहीं होना। और बस बच्चे क्या है ऑनलाइन अप्लाई कर लेके बढ़िया तो एडमिशन हो गया समझते, ऐसा कुछ भी नहीं, एडमिशन कैंसिल हो जाता। तो आपको टॉस इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम भी दे सकते, जो कि रिसेंटली रिज़ल्ट आया, रिसेंटली एग्ज़ाम दिए सो बच्चे ही दे सकते। तो उसके रिगार्डिंग भी आप जो है सो वेबसाइट पे जाके आप थ्री फिफ्टी रुपीज़ फ़ीस है, फ़ी पे करके कर ले सकते। तो I hope each and everything आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अगर कुछ भी डाउट है या फिर कुछ भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए, सर मेरे को न्यू एडमिशन के लिए गाइड करिए सर, क्या है डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगते हैं, तो इंशाल्लाह मैं वो टॉपिक्स पे वीडियोस बनाऊंगा। तो ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करिए, वीडियो अच्छी दिखी तो लाइक करिए। चलिए चलते हैं, अल्लाह हाफिज़।